नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर 88। ये हमारी हिंदी की कार्यपत्रिका होने वाली है 15 OCTOBER 2020 की। यहाँ पर बच्चे अपना सेक्शन लिखेंगे, इधर अपना नाम लिखेंगे और इधर अपने टीचर यानी अध्यापक का नाम लिखेंगे। हमारा आज का विषय होने वाला है वैश्विक हस्त प्रक्षालन दिवस यानी ग्लोबल हैंड वाशिंग डे। तो इससे पहले कि हम ये वर्कशीट शुरू करें, हम जान लेते हैं कि ये ग्लोबल हैंड वाशिंग डे क्या होता है। आइए, ये आपकी वर्कशीट में नीचे लिखा हुआ है, देखिए इधर। आइए एक बार हम इसको पढ़ लेते हैं। हर साल 15 OCTOBER को वैश्विक हस्त प्रक्षालन दिवस यानी ग्लोबल हैंड वाशिंग डे पूरी दुनिया में मनाया जाता है। यह दिवस हमें हाथों को साफ रखकर बीमारियों से बचने और स्वस्थ रहने का संदेश देता है। कोविड नाइन्टीन जैसी महामारी के समय में तो इस दिवस का महत्व और भी अधिक हो जाता है। यानी ग्लोबल हैंड वाशिंग डे हमें क्या सीख देता है कि हमें समय-समय पर अपने हाथों को साबुन से धोना चाहिए ताकि हम बीमारियों से बचे रहें और स्वस्थ रह सकें। आइए अब हम इस वर्कशीट को कर लेते हैं। सबसे पहले वो हमें बता रहा है कि नीचे दी गई कविता को हाव भाव के साथ पढ़िए। यानी यहाँ पर एक कविता दी गई है और इसको हमें हाव भाव के साथ पढ़ना है, यानी जैसा वो हमें कविता में बोलेगा हमें वैसे ही करना है। चलिए इसको शुरू करते हैं। आओ सीखे हम, आओ सीखे हम, हाथ कैसे धोना है और कैसे इन्हें सुखाना है। साफ हाथ ही तो बच्चों सेहत का खजाना है। हाथों को धोकर कीटाणुओं को दूर भगाना है। हाथों के आगे और पीछे, उंगलियों के बीचों बीच, नाखूनों पर भी लगाए साबुन, ले हाथों को पानी से सींच। बीस क्षण तक रगड़ते हुए यही गाना गाना है, फिर पानी से धोकर हाथ साफ तौलिए से इन्हें सुखाना है। सीख गए अब हम कैसे धोए हाथ। तो यहाँ पर हाथ धोने की प्रतिक्रिया बताई हुई है और इधर चित्रों के द्वारा भी यहाँ पर दिखाया हुआ है कि हमें हाथ कैसे धोने चाहिए। कैसे पहले साफ पानी से हाथों को गीला करें, फिर उचित मात्रा में हमें साबुन लेना है और उस साबुन को हाथों के आगे भी लगाना है और हाथों के पीछे भी लगाना है और अपने नाखूनों पर भी लगाना है और साथ-साथ में अपनी उंगलियों के बीच में भी लगाना है और फिर उसे साफ पानी से धोकर हमें साफ तौलिए से सुखा लेना है। तो आप ये प्रतिक्रिया करेंगे जब आप ये वाली पोएम यानी कविता पढ़ेंगे। चलिए अब हम आ जाते हैं प्रश्न नंबर एक पर। यहाँ पर लिखा हुआ है कि सफाई शब्द सुनकर आपके दिमाग में जो भी शब्द आते हैं उनमें से कोई पांच शब्द लिखिए और उनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए।
उदाहरण के तौर पर उन्होंने बताया है कि जैसे सफाई शब्द सुनते ही मुझे झाड़ू शब्द दिमाग में आता है और इसका वाक्य है, मैंने झाड़ू लगाकर कमरा साफ कर दिया। यानी यहाँ पर वो हमें बोल रहा है कि सफाई शब्द को सुनते ही आपके दिमाग में जो भी पांच शब्द आते हैं आप उन शब्दों को लिखिए और उन शब्दों से अलग-अलग वाक्य बनाइए। तो आइए देखते हैं इसका आंसर हम कैसे लिख सकते हैं। ये देखिए, कुछ इस तरीके से आप ये आंसर लिख सकते हैं। जैसे कि पहला शब्द हो गया साबुन और इसका वाक्य हो सकता है कि हमें समय-समय पर साबुन से हाथ धोने चाहिए। दूसरा शब्द हो गया कपड़े और इसका वाक्य होगा हमें सदैव यानी हमेशा साफ कपड़े पहनने चाहिए। तीसरा शब्द हो गया घर और इसका वाक्य हो जाता है कि हमें हमेशा अपने घर पर और आसपास सफाई रखनी चाहिए। ठीक है, तो आप यह वाक्य लिख सकते हैं। चौथा शब्द हो गया कूड़ेदान और इसका वाक्य हो सकता है कि हमें कूड़ा हमेशा कूड़ेदान में ही डालना चाहिए। और पांचवा शब्द हो जाता है बीमारियां, यानी जहां सफाई होती है वहां बीमारियां कम होती हैं। तो आप ये वाक्य बनाकर लिख सकते हैं। इनके अलावा भी आप अलग शब्द ढूंढ सकते हैं और उनके वाक्य बना सकते हैं, वो भी सही आंसर हो सकते हैं। चलिए अब हम चलते हैं प्रश्न नंबर दो पर। यहाँ पर वो पूछ रहा है प्रश्न नंबर दो में कि यह तो हुई साफ सफाई से संबंधित हाथ धोने की बात। अब इस वाक्य को पढ़िए। भालू ने शहद खाने के लिए मधुमक्खी के छत्ते में हाथ डाला ही था कि सारी मधुमक्खियां उसके पीछे हाथ धोकर पड़ गई। इस वाक्य में इस्तेमाल किए गए मुहावरे हाथ धोकर पीछे पड़ना का दिए गए वाक्य के हिसाब से क्या अर्थ होगा? यानी हमें यह बताना है कि इस वाक्य में हाथ धोकर पीछे पड़ने का क्या अर्थ है। इस अर्थ को लिखिए और इस मुहावरे का इस्तेमाल करते हुए एक और वाक्य बनाइए। तो देखिए यहाँ पर वो कह रहा है कि भालू ने शहद खाने के लिए मधुमक्खी के छत्ते में हाथ डाला ही था कि सारी मधुमक्खियां उसके पीछे हाथ धोकर पड़ गई। तो यहाँ पर हाथ धोने का क्या मतलब है कि उन्होंने साबुन लगाया और पानी से हाथ धोए? नहीं, यहाँ पर इसका मतलब है कि वो कोई काम पूरे जी जान से कर रहे थे। ठीक है, चलिए आइए हम इसका आंसर देख लेते हैं कि इसका आंसर कैसे लिखना है। ये देखिए, आंसर टू में आप लिख सकते हैं कि हाथ धोकर पीछे पड़ जाना का अर्थ है जी जान से काम के पीछे लग जाना। यानी किसी काम को जब आप पूरी मेहनत से करते हैं, पूरी जी जान से करते हैं, तो आप ये बोल सकते हैं कि आप उस काम के पीछे हाथ धोकर पड़ गए हैं। उदाहरण के तौर पर आप ये वाक्य लिख सकते हैं कि राहुल ने मोहन की बॉल क्या घुमा दी, वह तो उसके पीछे हाथ धोकर पड़ गया। ठीक है, इसके अलावा भी आप कोई और वाक्य लिख सकते हैं। आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए थैंक यू एंड जय हिंद।